हम बर्ज में जहां की रौनक है हम बेहने बेटिया माए है सब दुनिया अपना अंगन है हम दर्टी की मलकाए है हम बर्ज में जहां की रौनक है खुशाम दीद नाजरी पाकस्तान टेलिविजिन पे खुसूसी नश्रिया जिसका इनकाद हमने किया है आलमी यौम खवातीन के हवाले से हुकूक निस्वा के हवाले से बात हो रही है और हमारे मुख्तलिफ सेग्मेंट्स में जो अब से पहले गुजर चुके हैं हमारे महमानों से हमारी गुफ्तलिफ बड़ी सा रंगेज रही है मीडिया की किरदार के हवाले से बात हुई है औरत के किरदार से औरत के हवाले से बात हुई है यहां ज़रा आईन की भी बात करते हैं पाकिस्तान ने आईनी तोर पर खवातीन को मसावात की जिन्दगी गुजारने का हक दिया है बड़े बराबर के हुकोग दिया है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है और यकीन ये बात है भी कि 2018 में जहां पर खवातीन के इस्यूस की बात हो रही है उनके हुकोग के लिए आवाज उठाई जा रही है जेंडर गैप आज अपनी हद से गुजर चुका है पिर चाहे आप जिन्सी डिस्क्रिमिनेशन की बात करें या रिमिनरेशन गैप की बात करें बहुत सारे ऐसे हुकोग हैं जिनसे आज भी खवातीन महरूम है क्या कहें बिल्कुल सही है खवातीन हज़ाद इस सेग्मेंट में बतोरे खास हम बात करेंगे जो इक्तिसारी तोर पे खवातीन को पस्मानदा रखा गया है और वो अभी जो वर्ल्ड एकनामिक फोरूम की रिपोर्ट है उसके मताबख भी खवातीन और मर्दों के दरमयान काम करने वाले मर्दों और काम करने वाली खवातीन की रोज़गार उनकी इंकम के दरमयान जो तफावत है वो से पूरा करने के लिए 207 साल दरकार हैं इतना लंबा गैप है दोनों में और इस हवाले से मैं समझता हूं इस मौज़ू पर बात करने के लिए कोई शखस पाकिस्तान में उससे जादा एहम नहीं है कि जो हमारे आज की महमान है मारवी मेमन, चेर्परसन बिस्प, अस्सलाम अलेकुम मारवी चेर्मन बिस्प, MNA, Federal Minister पर बिस्प को उठाया एक ऐसी जगा से और आज पांच साल बाद आप उस जगा पर करी हैं जहां इस प्रोग्रेम को दुनिया भर में एक रोल मॉडल के तौर पर लोग मान भी रहे हैं और आपको अवार्ट से नवास भी रहे हैं हाउस उफ कॉमन्स का मेजाती तौर पर आगा हूँ जान बेरिको ने पहला अवार्ड अपने नाम से शुरू किया स्पीकर्स अवार्ड फर दिमोक्रिसी और सारी दुनिया में उसके लिए सेलेक्टिया गया मार्भी मेमन को और आपको प्रेंच प्रेजिदेंट्स अवार्ड क्या बेग्राउंड है इन अवार्ड का बिसमिल्ला अर्मान एडिम देखें बात सारी है कि अल्ला ताला का बहुत बहुत शुकर है कि यह वार्ड मिले लेकिन उसे सबसे बढ़के जो शुकर इस बात का है कि मुझे अपने जो जब से मैं काम कर रही हूं और आज मैं 45 की हो गई है तो आपको आप अंदाज़ा लगा लें कितने वर्किंग यर्ज हो गए हैं अज वर्किंग वोमन और विमन्स डे के वाले से हमने जो पहले पहले ऐसी करेज़स वोमन देखिये जी जो अपने में बिल्कु बता लिगा और दस साल सियासत में पूरे होने लगे हैं और चे साल पीएमल नीन में पूरे हो गए हैं मेरे खाई मेंगे सबसे इंपोर्टन बात ये प्राइमिस्टर नवाज श्रीर साभ ने मुझे दिया है and I'm very grateful for that and I'm also very grateful for the support जो प्राइमिस्टर शायद खाकान अबासी साभ इस वक को दे रहे हैं currently. मैं उमीद करती हूं कि बिस्ट को institutional support हर वजीर आजम दे और हर वजीर आजम किसी भी पार्टी का हो उसको ओन करे as a state institute. हमने institution building पर काम किया क्यूंके मैंने हमेशा यही सीखा है अपने वालिद साभ से that it's all about institutions. तो hopefully बिस as an institution बेतर हुआ है और बिसे क्या deliver किया है? हमने 5.66 million खावातीन पूरे पाकिस्तान में, तूलो अर्ज में, किसी भी गाउ में उनको जो 5.66 million खावातीन है उनको stipends दिये, cash stipends दिये उससे जो आपने अभी economic बात की है, वो आगे बड़ी, कि उनके हाथ में cash आई, हर quarter उनके हाथ में cash आती है, बेशिक छोटी रखम आती है, income support है, income नहीं है, और इस cash से वो अपनी जिन्दगियां बेहतर कर सकती है. Let me cut you here, क्योंकि इसके उपर सबसे जादा criticism इसी बात पर है, वो ये कहते हैं कि आप लोगों को बेकार बना रहें, उनके हाथ में पैसे थमाएं के, वो करती तो कुछ नहीं है, घर बैठे पैसा मिल जाता है. और यही क्रिटिसिजम जब हम opposition में करते हैं, हमने भी यही राग में आप आप टीकलिक्ते रहें, पहली बात हो यह के वो खरीब खोवातिन घर पर बैठक कुछ ऐसानी के वहाग है, वह बहुत महमती खोवातिन है, भो घर बैठके यह घर के बाहर काम करती हैं, और यह उन二ंका मिल्कार करते हैं, और यह अन्म स्पोर्ट ए उनकी पूरी सा है सबसे जरूरी पाकिसान की मैलनुटिशन रेट बाट खराब है वो आपने बच्चों की खुराख पर डालती है बिल्कुमुशूरच चीज है कि पाकिसान का स्टेट जए खुराख में मदद का रहा है second जो जादा तर हमने देखा है कि वो अपने बच्चों की तालीम पे लगाती है third जो हमने देखा है कि उनकी चोटी-चोटी जरूरियात हैं जैसे health related कोई emergency होगी उस पे लगाती है choice औरत के पास है she decides इस साल का जो campaign है she decides at the end of the day I guess औरत जो भी पैसा उसको दिलता है वो अपने घर की बेहतरी के लिए या अपने कुम्बे की बेहतरी के लिए इस्तमाल करती है मैं एक जगा पढ़ रही थी कि जो घर बैटके पैसे मिलने वाली बात है जो home-based work force है जो के घर पर रहके काम करती है उसको तकरीबर एक करोर सवा करोर के करीब लोग है जिन में से 80% खवातीन है और ये वो खवातीन हैं जो घर बैटके काम करती है और आविसली इस तरह के सिस्टम्स उनको बड़ा हेल्प करते हैं लेकिन फॉर्मल वार्फोस में फिर भी उनका एक तरह से शमूलियत नहीं हो पाती है और ये हमारी जो खवातीन है अगर वो घर पे भी बैठी हैं घर से काम कर रही है या फील्ड में है और अगर काल्ट्रल एकानुमी का हिस्से हैं वहां से काम कर रही है ये मुश्किल से कोई घर पे बैठ के कुछ नहीं का रहा है और इसके इलावा मैं ये कहना चाहरे हूं कि ये जो इस टाइपंड जो इनको मिलता है एक तो ये इन चीजों पर जाता है दूसरा एक और कंडिशनल कैश ट्रांसफर है हमारा जब हमारी खावतीन बच्चों को स से 40 से भी कम बट लगभग उतने ही बजट से ये शुरूआ अब पीमल नून के दोर में इसका बजट 121 अरब रुपह है तो आप कमिट्मेंट देखें पीमल नून की जो एक ऐसे प्रोग्राम जो पीपल्स पार्टी ने शुरू किया था उस उसी प्रोग्राम को आगे ले हमाले से क्योंगे आज में इसमें एक नेटवर्क है ये खवातीन जो है कोई बाट 64,000 बिस बेनिफिशरी कमिटी बनी वी है उस नेटवर्क के तहल वो अपने इशूज को डिसकास हर मैने करती है तो जब ये प्रोग्राम शुरू आथा तो उस वक तीन हजार मिलते थे या सुपचास तैसील आफिसे थे ये पूरे मुल्क के लिए ये किसी एक सूबे के लिए नहीं है तो अगर कुई समझता है कि ये सिर्फ एक सूबे में कांसेंट्रेट है गलत फैमी है अच्छा आपके खाल से विमें इंपावर्मेंट के लिए सिर्फ एक फैनाशल स्टाइप कि बहुत बहुत को पस किसी नहिंए थिर बएशायल in स्टाइप के फैनावा वंट साइप रेस किया है एक hari मेरे वाहाई है मेरे पास मेरे का करें मैरी जिंदगी मैं अपने हाथ में एप्र पर और यह जो अपनी बाउनिख को अपनी एक कर निए का तर मेरे कि चुछ यह ब कि पाकिष्टन के मेलनुटृशन रेट को खास अचे नहीं है। हुकूमत पाकिष्टन ने पैसे डाले हैं। नूटृशन रेट सरी करने क्रीकषर कि यह पैसा कहा जा रहा। यह पैसा और यह पैसा आौत तों को मिलते हैं पॉक्ष्ट को नहीं मिलते हैं और इसमें मैं एक पॉइंट जरूर रेस करना चाहूंगी क्यूंके हम लाग तनकीद करें अज हुकूमत पीपल्स पार्टी के ओपर और मैंने तो खास दौर पर माशा आला कोई कसर छोड़ी नहीं अपने पीमल काफ के दोर में और अब पीमल नून के दोर में पीपल्स पार्टी के पर तनकीद करने से लेकिन प्रेजिए जर्डारी वाज दिसाइड़ के यह जो विमन है उनको देना है वर्सेस मैंन को भी दे सकते थे तो जहां मैंने लाग तनकीद उन पर किये यह उन्होंने एक आइडी कार्ट बनाने की ज़रत है तो उनकी एक आइडी आ गई है स्टेट में जब यह बिसका जो सर्वे हुआ था जिसके ताहत इलिजिबिलिटी क्राइटीरिया तैह हुआ था 2010 में पीपल्स पार्टी के दौर में और उस वाक आठ साल पहले एक लिस्ट बनी थी के सेव अब 5.66 million जिनको पैसे मिल रहे हैं एक लिस्ट उनके पास ID कार्ट है तो यह प्लिटिकल इंपार्मेंट हुई और इसी वज़ा से आइ थिंक वह जो वोट लॉक्रसी दिमॉक्रसी का जो कॉंसेफ्ट है वो इसके साथ लिंक्ट है कि आपने औरतों को प्लिटिकल वोट की की राइट दी बिकास अफियर स्टाइपन सेकंड चीज़ जो बहुत एहम है इस पूरे सिंबॉलिक ली इस एक जब आप उनको वोट का राइट देते हैं और पैसे हाथ में देते हैं और राइट तो चूज देते हैं तो उसके साथ-साथ आप यह भी कह रहे हैं कि आप लड़ाई और जंग स्यासी तोर पे तब होती है जब लोग इसको प्लिटिकल नजर से इस प्रोग्राम को देखते हैं और आइटिंक मसला सारा यही रहा है कि जहां हम बहुत एहतराम करते हैं मौतरमा का बेनजीर भुटो साहिबा का और इसलिए नाम चेंज नहीं किया गय हम एतराम करते हैं लेकिन अगर वो उनके साथ असोसियेट भी हो रहा है तो हम इतना अलर्जिक नहीं होना चाहिए इस पे क्यूंकि हम समझते है यह तो हम क्या है नैशनल लीडर नहीं है राइट शुरू में यह इसू स्यासी तोर पे पीम नून को समझते हैं हम समझते हम पैसे बेनर्जीर साहिबा दे रही है पैसे स्टेट दे रहा है पैसे गमंबंड दे रही है लेकिन वह बहुत क्लेवर है उन्होंने नाम रखा और वह स्यासी थोड़ा उनको मैं यह बजाते खोड़े कि यह जो आठ साल बाद जो है और आज के दिन क्यूंकि आज विमन्स है तो सद्रे पाकिस्तान ममनून साहब जो है इसकी जो अपडेशन ऑफ दे लिस्स कट चुकी होंगे अब यह लिस्ट अपडेट हो गई क्योंकि हर पांच साल के बाद इस लिस्ट को अपडेट होना जरूरी है जब वह टूथासन ए टैन में वह लिस्ट बनी तो उसकी ता पार निकले जो उस लिस्ट नहीं थे जो पीपल्स पार्टी की 2010 की लिस्ट पे नहीं थे जो हमने निकाले और वो सिर्फ एक चोटा सा नंबर था 125,714 और मेरे खाल में उस पे आजकल रिसंदी थोड़ा शोर मच रहा है नहीं मचना चाहिए क्योंकि वही लिस्ट पीपल्स में हरीब नहीं थे यह उस लिस्ट में नहीं आए उनको मौका नहीं मिले मिला उनके बास कार्ट मिंदे उनको मौका नहीं मिला उस सवे का हिस्सा नहीं थे शायर 2010 में और अब हम कह रहें वापिस यह लिस्ट स्टिस्टिकली हर पांच साल अपडेट होना चाहिए इसको हमा को मानना चाहिए वो लिस्ट की अपडेशन कब डियू थी 2015 में जब मैं आई तो मैं इसका प्रोसेस शुरू किया एक साल टेकनिकल काम किया नो सियासी मुदाखलत कोई सियासी बंदा उस कमिटी में नहीं था उस टेकनिकल कमिटी के बाद फिर जो है 2016 में इस सर्वे लॉंच चार डिस्ट्रिक्स में डेस्क बेस लोगों ने आकर डेस्क पर अपना काम लिखाया उसके बाद 2017 की फेबरी में यह सर्वे डोर टो डोर 10 डिस्ट्रिक्स में लॉंच हुआ इस वक्त वो खतम हो चुका है पाइलिट और इस वक्त जो है आज के दिन यह हमारा बिग बिग कि जो नए गरीब आये है 2010 से जो इन्कलूड नही ओए थे उन को एड़ कर रहे हैं, अभी हम कोई लोग निकाल नहीं नहीं हaranե नहीं नहीं कोई नहीं होना चाहें यह लेकिन जब हम जब हम जब हम जब हम एड's करेंगे कि जो गरीब नहीं और से निकालने चाहिए तो हम in the हम एडिकषरी नीओ अर्भ में अट्रश्ट करेंगे लेकिन हम ऐसे नहीं छोडर देंगे उनको ऐसा करने जा सब्क्राइब करेंगे अजिए टेंगें फिर उनको ऐख सब्सक्दूर में एट पर स्विश्पर यह दोने पर अज्जूरेशिंड आपने पक्रण के अज्ट को देंगे तो को फेर श्क्राइब रहां जा रही होगा जब भूर्ट आपरेंगे प्यूंज फिर बहुत काम किय है, मेरा इंटरैक्शन ड्राइबं के जबर्दस्त हैं, आपको यह सारी बात बतानी की जुरूरती नहीं है, इसलिए कि सारी दुनिया तसलीम कर देगा, मुझे आपसे जो पूछना है, वो यह है, कहानिया क्या थी, कैसे लोग मेले, कोई इनुमरेट करेंगे, कोई सक्से स्टोरी, एक से एक कहानिया है, और जब म हैं, बहुत मुश्किल से डेरा बुकती, काफी डीजी खान से पॉंच पॉंच के पॉंची डेरा बुकती, और जब महां पहुंची तो जो जो दादी महां थी, वो उनके घर में मैं गई और उन्होंने बहुत फखर से मुझे का कि मुझे पैसे मिलते हैं, और बेटा साथ का उसने का इसको मैं नहीं देती, मैं खुद फैसला करती हैं, आपने स्टिस्टिक्स जैसे आपने बात की, तो वो स्टोरीज हैं, यह नहीं नहीं हैं, यह 5.6 million ओड़तों की कहानिया हैं, जिन्हों ने अपनी जिंदग्यां संभाली हैं, उनको इस एड की वज़ज़ से ज मेरी मर्जी होती हैं, और फिर एक और एजिट खातून थी, टांक में, रात के बीच में पहुंची थी, कहानिया हजार हैं, यह हमने टैबिलेट भी की हैं, और आठ नैशनल लैंग्विज़ और पाकिस्तान, हमारी जबाने उसमें हमने पब्लिश भी की हैं, को पढ़ने को और उसमें यह हैं, तो जो टांक वाली खातून थी, उसमें का कि पहले जब मुझे यह पैसे मिलते हैं, तो मैं थोड़ा सा इसमें से निकालके, जो मुझसे ज़्यादा गरीब है, उसके लिए मैं चावल बनाके मुझसे तक्सीम करती हूँ हैं, उसफ़कि नहीं यह एक द और पहले हम से जादा गरीब का गरीब में भी है और हमें तो जादा इसास होना चाहिए जो अपने से कमतर का खयाल जादा होता है मैं एक सवाल यहां पर सोच रही थी कि जब हम पंजाब का एक शेर था मैं और मेरे स्टाफ तो रोज कानियां देखते हैं मेरे साथ लेकिन वह बहुत मुविंग था सारे के सारे नेरली रो पड़े उस पर वह खातून थी वह विड़ो थी और वह अपने किसी खांदान अपन में भाई के घर में रहती हैं तो उसकी जो सोचल वैल्यू या उसकी जो इजद नफस है वो आपको समझ माती है वो कैसी एफेक्ट होती है तो उसने का कि यह पैसे आते हैं और मेरी इजद मेरे घर में बढ़ गई इस पैसे के ताहर और उसने अपना जब स्टोरी बताए व यह सपोर्ट है यह इजद है और यह किसी एक पार्टी के लोग नहीं है यह एक सर्वे जो हुआ और अब जो सर्वे वह बुल्कुल बहुत अच्छा एव जो सर्वे कहना चाहूंगी यह कहना चाहूंगी कि लास्ट इम नंबर फाइव थे पीमल नून कोशिश करा है कि हम अब नंबर वन बन जाए तभ ही मैंने एक साल प्लाइनिंग में लगाया तभ ही मैंने दो साल रोल आउट में इसको मैं लगारी हूं यह उएक तर्तीब से करना चाहती हूं चीज़ें ताकि यह कोई नहां का कि यह कोई अच्छी तरह ताकि हम एक्छली ग्लोबल क्योंके लास्टाइम नंबर फाइव थे तो इस दफा बैतर उसे बैतर उसके लिए हमने फॉर्म कट किये हमने टैबलेट्स पर चीज़ें डाली हमने बहुत सारे चेक्स बैलेंसे डाले हैं हमने उसका स्कोर कार्ड की वेटिज बढ़ाएं स्कोर क्वेस्टिंस को ज्यादा म करनी चाहिए फर्म इंटरनेशनल परस्पेक्टिव फर्म पॉवर्टी स्कोर कार्ड परस्पेक्टिव तो मैं हम वो चेस कर रहे हैं और जब मुझे मैं इस दो तीन मतलब किसम की रिडिकलिस किसम की स्यासी चीज़ें सुनती हूं तो मुझे हासी बहाती है रोना भी आता ह स्को स्यासी ना बनाएं ये सब के घरीब आया आप सब की इसमें सब को ओन करें याप वोटर्स भी है इनको इसत दे इनको ये ना कहें कि ये फला ये फलाई नहीं मेरी फैंड को इजट दे हम बात करें अब अब आभ बारी ऐजिसलीटर आपकी बड़ी स्ट्रॉण मेरी दो आई थी पिछली असेंबली में जब मैं एक एक एसेट पे ती जिसने ऑसकर फिल्म जो उस पर डॉक्यमेंटी बनी वो और अब वही लेजिसलेशन यूके में भी एक्जामन ओर उनको उसकी जरत में बहुत फखर इस बाप पर सेकंड जो थी वो मेरी वो मेरा गुडल मिला कि मैंने असेंबली में उसको प्रॉपोज किया और वो आपकी पिप्स थी वो आपकी जो इंस्टिटूट पर पार्लमेंट्री तो वो एक इंस्टिटूट बना बना वो इंस्टिटूट इस बिग वर्ड इन मा लाइफ तो यह दो थी इस हुकूमत पे अपनी हुकूम हम जब भी वज्चेट की बात करते हैं प्लिसी की बात करते हैं वो किसान वर्ड हमें याद क्यों नहीं आती है जिसकी ओपर खड़ी हुई है सारी नहें आविए। और जो अकाउंट नहीं होती जिसको फिनी इजग वी इजात में उति जिसको वो जेंडर पेग वो फैमिली वी संभालती। दुनिया के हर चीज मुशकिल काम करती एंपिन इसको वो इज़त नहीं मिलती। यह जो आपने एकोनौमिक बात की एंपिस के हमाले से यह बात आगे बढ़ रही है। ये खावतीन जब आपस में बैठती है न कमिटीज में, तो इन में से कुछ पिलिटिकल काउंसलेज भी बन रही है, ये लोकल काउंड के इस्जू भी उठाती है, ये अपनी इज़त की बात भी करती है, दूसरी आउर्टों की इज़त की बात करती है, ये उनकी इंपार्में की बात करें चाहिए आफ वाइलंस की बात करें चाहिए आप नुचुन की बात कामे रहा हैं उनको जोब्स में रही हैं वो सेल्स एज熱 बन रही पाक्दो सीज्चन क rendre लिए चाहिए एक स्वाल में जुरूर आप पर करना चाहूं क्योंकि आज यौमे खवातीन हैं तो बेशक बिस बहुत काम कर रहा है खवातीन को एक तरह से एमपावर भी कर रहा है लेकिन यहां पर चुके आप कानून साजी भी कर चुकी है इस तरह से के पारलिमेंट का काम है असके बारे में बात करना और उन्हें को फ तो क्या पार्लिमेंट का काम सिर्फ कानुन साजी है उनको इंप्लिमेंट करना या उन पे अमल दरामत भला ये कौन करेगा और कैसे करवाए जाएगा है पार्लिमेंट एक बनाए एक जेक्टिव ब्रांच इसको इंप्लिमेंट करें ये एक्जेक्टिव का काम है और अगर न युछ को आगे UPS क ऴर सो इसना आगे आया मिडिया मेरा तौरन मुल का वख रहा है शिरी टाया, so युछ किया घ्रभी एक्ज्सक एक्जुट कीया, और व्यघ्जो की की एक्सक्षा जए तो कि मैंने क्वालु युछ में चेनी मैं एक्सक्वू बखिगएनि करने की कोशिश की है वो कमिटी इसके जहरी है क्योंकि यह ऐसे तो नहीं हो सकता ना ऐलाने आम 5.66 million को कैसे आप रीच करेंगी हमारी बैसे रीचिंग टैक्टिक्स बड़ी जीरो कॉस्ट है वो बड़े बड़े अडविटिसमें में पहली बिस्की करती होगी मैंने को थी बिलीफ करती होगी मैंने तनी को खास की नहीं है स्कृइण प्रॉसेस बड़ा मैंसे चाहरें हमारी जो मॉस्क अनॉंस्मेंस हैं ना मैं उनको थैंक्यू करना चाहरी हुआ हुआ है तो उस से हमारी काफिश अच्छी चलती है और जिरो कॉस्ट पर भी अजाती है और बड़ी एफेक्टिव एफेक्टिम अज्ट मेसजिस को बड़ा प्रियेटिव इस्वाल वह बड़ा था है जी मुझे बहुत लोग उफर करत मानते हैं एक तरह से रोल मौडल में सियासत में खास्ताफ वे लड़कियों के लिए जो नए नए आना चाहती है जब विबन्स डे की बात होती है तो हम घरेली और बात करते हैं बड़ा तीर मारते हैं तो बहर काम करने वाली औरह के बाद करते हैं आपके ख्याल से इस वक् वाकिंग खातून है बड़े बड़े प्लाटफॉर्म से आपने हमारी नुमाइंदगी की है आज की औरत के सबसे जरूरी हुकुक क्या है कि जिनके बारे में हमें वाकई बात करनी चाहिए उसकी इज़त उसके घर में उसके माशरे में और वो इज़त औरत खुद कराती है अ हम दूसरों का ख्याल रख लेते हैं लेकिन अपनी एंपार्मेंट पर जादा हम कुछ करनी सकते हैं तो आइ थिंग सब को एक दूसरे का ख्याल रखने की जरूरत है और सब को अपनी इज़त खुद करानी की जरूरत है और इसमें बेसिकली यह है कि इसलाम में और बहुत तो अगर हम सिर्फ इसलाम ही रहे हम हम totally sorted है कर आइंग जाने की जरूरत हैं हम बहुत लखी हैं कि हमारे पर इस एक system बनावाए बहुत clear cut system है कि ऑरत की कैसी इज़त कर ने बहुत को लेकिन यह इसके लिए हमें किसी लेशिलेशन की जरूरत है हमारे पस Quran है हमें पता है किस से औरत की इज़त करने परने की देर सिर्फ नसर पर अजिए पर तो सब ने कुरान लिया है क्यूंकि इसब बच्पन पड़ी लेते हैं समझ भी लेते हैं लिकिन करना नहीं चाहते हैं तो मेरा मेसेज खावातीन के दिन पर यही होगा कि याद रखें कि खावातीन को कुछ सबस्सक्राइब तो सबस्सक्राइब बिए, अच्चिछ ऊध़ू बस्द के उसलम में उसलम हाउत तो बाद में पिसमान आथि तो इसलम की खता हैं दो, मैसे नहीं दिखा दिआता हैं, थिडों प्र शुछ रहें जिर्ण होंचिए से बहते हैं। अज़ पादिए के tartाने जितनी लोग खुलके बात करेंगे, वो अपनी बेस्टी नहीं कह रहे हैं, वो अपनी राइट्स की बात करें, उनका हाक है. हक मांगना भी इंपावर्मेंट का इक हिस्सा है. ये जो बात करना है ना अपने हुकूप के ओपर, ये हमारे माश्चर में कोई खास अच्छा नहीं समझा जाता है. बहुत सारी बाते हैं, मारवी बामन निश्स बहुत लंबी होती और आपसे तफसील से बात होती है. खवतिन उज़ाद मारवी मेमन ने एक बड़ी चुपती हुई बात कह दी है, कि आल्ला साहिंग यहीं दिखा देता है. कलाम इलाही में परवर्दिगार आलम ने कहा कि बरोज कियामत वो तमाम बच्चियां जिने तुमने दबा दिया था, वो ऐसे उठाई जाएंगी कि उनके हाथ में तुम्हारा गरेबान होगा, और वो तुमें खेशती हुई हमारे पास ले आएंगी, और पूछेंगी कि मे है, इस से पहले कि लाटी हम पे बरस चुके है, मारवी मेमिन का बहुत शुक्रिया, आज का दिन खास उस औरत के नाम, जो के अपनी अपनी जिन्दगी में अपनी अपनी जगह, अपने तमाम के दार बड़ी खुशी से अदा कर रही है, इस नशरियात में मैं शमून और हम बहुत कामियाब चेहरा देखा है, ये चेहरा उन तमाम करोड़ों पाकिस्तानी औरतों के लिए उमीद की किरन भी है, और साथ ही साथ उनको ये नवीद भी है, कि उन्हें अपनी सलाहियतों को मनवाना है, वो मुश्किलात जो उनके आड़े आ रही हैं, वो मुश्किलात दीवार थाबित होगी अगर उनका पाए इस्तकामत डट गया, ये यार रखिएगा कि परवर्दिगार आलम ने इनसान को किसी नभी के मौज़े की दलील बना कर नहीं पैदा किया, बलके एक औरत के रहम में अपनी रहमत का निशान बना कर पैदा किया है, तो मुझे उसी परवर्दिगार पर यकीन है, क्योंकि मुझे उस परवर्दिगार में अपनी मा की जलक नसर आती है, तो जब मा की का इतराम करें, तो यार लखिए कि औरत का इतराम भी करें, खवती नजार हम आपसे अजाज़त चाहेंगे, अगले आठ माश तक मुझे औरते हिंगों को अजाज़त तीजे, अल्ला हाफिए